क्वेश्चन है आपका, जिसमें आपको यहाँ पर तीन डायग्राम गिवन है, जिसमें एक डायग्राम का बीच वाला अंक मिसिंग है, ये आपको फाइंड आउट करना है दिए गए चार ऑप्शन में से। इसके लिए आप पहले और दूसरे डायग्राम की हेल्प ले सकते हैं। तो इसे हम सोल्व करने की कोशिश करते हैं। ऊपर वाली तीनों संख्याओं का यूज करते हुए, नीचे वाली तीनों संख्याओं का यूज करते हुए आपको बीच वाली संख्या लानी है। इस लॉजिक को लगाकर आप ये क्वेश्चन चिन्ह वाला मान प्राप्त कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं यहाँ पर सात में से अगर हमें पाँच घटा देते हैं तो आपको दो प्राप्त हो जाएगा। इसी प्रकार से छः में से चार को घटाओगे तो दो प्राप्त होगा। नौ में से तीन को घटाओगे तो आपको छः प्राप्त होगा। कहने का मतलब है सात छः नौ में से अगर आप पाँच चार तीन को घटाते हो तो आपको संख्या दो सौ छब्बीस से प्राप्त होती है। सिमिलर कंडीशन है इसमें हम लगाते हैं तो इसमें क्या लगाएंगे हमें पाँच सौ तेईस। पाँच सौ तेईस में से क्या घटाएंगे, तीन सौ उनपचास घटाएंगे तो तेरह में से नौ जाएगा तो चार बचेगा, इधर आपका एक बचा, उधार लिया ग्यारह हो गया, ग्यारह में से चार गया सात बचा, इधर आपका चार बचा, चार में से तीन गया एक बचा, तो बीच वाली संख्या एक सौ चौहत्तर आ गई। सिमिलर कंडीशन हम आगे लगाएंगे, जिसमें हम क्या करेंगे, जो संख्या है छः सौ पचानवे उसमें से हमें चार सौ साठ को हम घटा देंगे तो पाँच में से जीरो गया पाँच बचा, नौ में से छः गया तीन बचा, छः में से चार गया दो बचा, तो संख्या क्या आ गई आपकी दो सौ पैंतीस यहाँ पर आपकी संख्या आ गई, जो कि आपको ऑप्शन नंबर फर्स्ट में गिवन है। तो दो सौ पैंतीस हमारा इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन है आपका, रिक्त स्थान पर कौन सा पद आएगा, ये आपको बताना है। यहाँ पर आपके पास में एक letter series गिवन है बी एफ के क्यू, उसके आगे खाली स्थान है, यहाँ पर कौन सा पद आएगा ये फाइंड आउट करना है दिए गए चार ऑप्शन में से। तो इसे हम यहाँ पर सोल्व करने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले आपका बी लिखा गया है, उसके आगे एफ लिखा गया है। तो बी से हम एफ कैसे प्राप्त करेंगे, तो सबसे पहले हम देखते हैं बी के बाद सी आता है, सी के बाद डी आता है, डी के बाद ई आता है, ई के बाद एफ आता है। मतलब बी से अगर हमें चार स्थान आगे जाएंगे तो हमें एफ की प्राप्ति हो जाएगी। इसी प्रकार से आगे लिखा हुआ है एफ के के लिखा हुआ है, तो एफ से आपको के प्राप्त करना है। तो एफ के बाद क्या आता है? जी आता है। जी के बाद एच आता है, एच के बाद आई आता है, आई के बाद जे आता है, जे के बाद के आता है। तो कितने लेटर हम आगे गए? एक, दो, तीन, चार, पाँच। तो कितने लेटर आगे जाएंगे? यहाँ पर पांच लेटर आगे जाएंगे। इसी प्रकार के से आपको क्यू पर जाना है, तो कितना लेटर आगे जाना पड़ेगा? के के बाद क्या आता है? I, J, K, L, M, N, O, P, Q. K से आपको कहाँ पर जाना है? क्यू पर जाना है। तो के से एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, कितना लेटर आपको आगे जाना पड़ेगा? आपको यहाँ पर छः लेटर आगे जाना पड़ेगा। के से आप कितना लेटर आगे गए? छः लेटर आगे गए, तो आपको क्यू की प्राप्ति हो गई। अब क्यू के बाद में कौन सा लेटर आपके पास में आगे आएगा, ये आपको यहाँ पर फाइंड आउट करना है। तो हमने प्रीवियस जो letter series है उसका एनालिसिस किया, तो सबसे पहले हमने चार लेटर जोड़े, उसके बाद में हमने पांच लेटर जोड़े, उसके बाद में हमने छः लेटर जोड़े। तो आगे हम कितने लेटर जोड़ेंगे? सात लेटर यहाँ पर जोड़ेंगे। तो यहाँ पर आपने देखा जो क्यू है वो letter series में कितने नंबर पर आता है? क्यू आपका सत्रह नंबर पे आता है। अगर इसमें आप सात जोड़ दोगे तो आप कितने नंबर पर पहुंच जाओगे? आप यहाँ पर चौबीस नंबर पर पहुंच जाओगे। और चौबीस नंबर पर कौन सा लेटर आता है आपका? एक्स आता है, क्योंकि पच्चीस पर वाई आएगा और छब्बीस पर जेड आएगा। तो चौबीस नंबर पर आपका एक्स लेटर आ जाएगा। तो खाली स्थान पर एक्स हम फिलअप कर देंगे, जो कि हमें ऑप्शन नंबर फर्स्ट में गिवन है। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा।
नंबर सीरीज आपको गिवन है दो पाँच नौ उन्नीस सैंतीस, उसके बाद में क्वेश्चन मार्क है, इसका मान आपको फाइंड आउट करना है A B C D option में से। तो कैसे फाइंड आउट करेंगे? अगर आपको दो से पाँच पर पहुंचना है तो दो को आप दो से गुणा करके अगर एक जोड़ देते हो तो दो दूनी चार हो जाता है और एक जोड़ने पर पाँच हमारा हो जाएगा। इसी प्रकार से पाँच से अगर आपको नौ पर पहुंचना है तो पाँच को हम दो से गुणा करेंगे दस हो जाएगा और इसमें से एक घटा देंगे तो दस माइनस एक कितना हो जाएगा? नौ हमारा हो जाएगा।
इसी प्रकार से नौ से आपको उन्नीस पर पहुंचना है तो नौ को हमें दो से गुणा करेंगे तो नौ दुनिया अठारह हो जाएगा और इसमें अगर आप एक जोड़ देते हो तो आपका उन्नीस हो जाएगा। इसी प्रकार से उन्नीस से अगर आपको सैंतीस पर पहुंचना है तो उन्नीस को हमें दो से गुणा करेंगे तो उन्नीस दूना अड़तीस हो जाएगा, जिसमें से एक घटा देंगे तो हम सैंतीस पर पहुंच जाएंगे। इसी प्रकार से हमें सैंतीस को दो से गुणा करेंगे और ये कितना जोड़ेंगे, यहाँ पर एक जोड़ेंगे, क्योंकि सबसे पहले हमने यहाँ पर दो से गुणा किया है, एक जोड़ा है, उसके बाद से एक घटाया है, एक जोड़ा है, एक घटाया है, तो घटाने के बाद में हम जोड़ेंगे तो सैंतीस दूना कितना हो जाएगा हमारा, कितना हो जाएगा सेवेंटी फोर हो जाएगा, और उसमें एक जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा सेवेंटी फाइव आ जाएगा, जो कि हमारा क्वेश्चन मार्क का आंसर हो जाएगा। मतलब ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। एक बार वापस देख लेते हैं, दो से हमें पाँच पर पहुँचना है तो दो को दो से गुणा किया और एक ऐड कर दिया। इसी प्रकार से पाँच से नौ पर पहुँचना है तो पाँच को दो से गुणा किया तो पाँच दूनी दस हो गया, दस में से एक घटा दिया। इसी प्रकार से दस से उन्नीस पर पहुंचना है तो दो से गुणा किया और इसमें एक जोड़ दिया, नौ दूनी अठारह और एक उन्नीस हो गया। इसी प्रकार से उन्नीस से सैंतीस पर पहुंचना है तो उन्नीस को दो से गुणा करेंगे तो उन्नीस दूना अड़तीस हो जाएगा, जिसमें से एक घटाएंगे तो सैंतीस पर पहुंच जाएंगे। तो सबसे पहले हमने क्या किया, दो से गुणा किया और एक प्लस किया है, उसके बाद में दो से गुणा किया है, एक माइनस किया है, उसके बाद में फिर से हमने दो से गुणा किया है और एक प्लस किया है, उसके बाद में हमने दो से गुणा करके एक घटाया है। तो नेक्स्ट क्या करेंगे, दो से गुणा करेंगे और एक जोड़ देंगे तो सैंतीस गुना कितना होता है, चौहत्तर होता है, जिसमें एक जोड़ेंगे तो हमारा पिचहत्तर हो जाएगा, मतलब बी ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा, मतलब यहाँ पर पिचहत्तर आंसर आएगा। क्वेश्चन है आपका जिसमें आपको बेमेल विकल्प का चयन करना है। इसके लिए चार ऑप्शन है, ए बी सी डी आपको गिवन है। तो ये ऑप्शन में लिखा हुआ है अस्सी से नौ लिखा हुआ है, बी ऑप्शन में आपका चौंसठ से आठ लिखा हुआ है, सी ऑप्शन में आपका छत्तीस से छः लिखा हुआ है और डी ऑप्शन में आपका सात से उनपचास लिखा हुआ है। तो इसे हमें चेक करते हैं कि कौन सा बेमेल विकल्प है। तो इसमें हम सबसे पहले देखते हैं जो आपकी संख्याएं हैं उसमें बी ऑप्शन को देखते हैं तो चौंसठ और ये आठ लिखा हुआ है। अगर यहाँ पर आठ का स्क्वायर कर दें तो आठ वन टू कितना होता है, चौंसठ होता है। इसी प्रकार से ये छत्तीस और छः लिखा हुआ है तो छः का स्क्वायर करेंगे तो छंग छंग कितना हो जाएगा, छत्तीस हो जाएगा। इसी प्रकार से डी ऑप्शन को देखते हैं, सात और उनपचास लिखा हुआ है, सात का स्क्वायर करेंगे तो सातों सातों कितना हो जाएगा, उनपचास हो जाएगा। इसी प्रकार से ऑप्शन नंबर ए को देखते हैं, अस्सी और नौ लिखा हुआ है तो नौ का स्क्वायर करेंगे तो नामा नामा कितना हो जाएगा, इक्यासी हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर संख्या अस्सी लिखी हुई है, जबकि ऑप्शन नंबर बी, सी और डी में छोटी संख्या का स्क्वायर करने पर ही आपको बड़ी संख्या प्राप्त हो जाती है, लेकिन ऑप्शन नंबर ए में ऐसा नहीं हो रहा, इसलिए ए हमारा बेमेल विकल्प हो जाएगा।
क्वेश्चन है गीता सीता से अधिक सुंदर है, तो गीता क्या है, सीता से यहाँ पर अधिक सुंदर है, तो गीता को हमें ज़्यादा सुंदर बनाना है तो गीता लिखेंगे किससे ज़्यादा सुंदर है, सीता से। सीता से ज़्यादा सुंदर कौन हो गई, गीता हो गई। आगे लिखा हुआ है लेकिन रीता जितनी सुंदर नहीं है, मतलब गीता किससे कम सुंदर है, रीता से कम सुंदर है। मतलब सबसे ज़्यादा सुंदर कौन है, रीता आपकी सबसे ज़्यादा सुंदर है, और सबसे कम सुंदर कौन सी है, सीता है। तो यहाँ पर ऑप्शन लिखे हुए हैं सीता रीता से ज़्यादा सुंदर है, ये ऑप्शन गलत हो जाएगा क्योंकि सीता तो सबसे कम सुंदर है। इसी प्रकार से बी ऑप्शन है सीता गीता जितनी सुंदर नहीं है, तो सीता से जो गीता है वो ज़्यादा सुंदर है, तो ये ऑप्शन आपका सही हो जाएगा क्योंकि लिखा गया है सीता जो है वो गीता जितनी सुंदर नहीं है। तो यहाँ पर भी आपकी सिमिलर कंडीशन बन रही है, तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर ये हो जाएगा।